अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं Egg rice, और आप इसे Egg fried rice भी कह सकते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा यमी होगी, बहुत इजी सी रेसिपी होंगी, इंस्टेंट रेसिपी होंगी। तो चलिए अब हम आपको इसकी रेसिपी बताते हैं। ये रेसिपी जो है बहुत झटपट बन जाती है। तो बस यहाँ पे हम एक बाउल ले लेंगे जिसमें हम कुछ वेजीज़ डालेंगे। जैसा कि यहाँ पे हमने शिमला मिर्ची लिए है, तो जो एक मीडियम साइज़ की शिमला मिर्ची आती है हमने उसे फाइनली चॉप कर लिए है। तो बस यहाँ पे हमने वो लिए है। यहाँ पे अब हम ले लेंगे लहसुन, तो लहसुन को भी हमने फाइनली चॉप कर लिए है। अगेन लहसुन की क्वांटिटी जो है वो आप आपके हिसाब से ले सकते हैं। आप चाहे तो आप यहाँ पे अदरक का भी यूज़ कर सकते हैं, हमने जो है उसे स्किप करे हैं, लेकिन आपको कभी चाहिए कि आप यूज़ करें तो आप ये पॉइंट पे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे जो है हमने एक मीडियम साइज़ की अनियन को बहुत ही फाइनली चॉप कर लिए है। और यहाँ पे जो है जो सूखी वाली लाल मिर्ची आती है उसे हमने ग्राइंडर में अच्छे से ग्राइंड कर लिए है और बस हमने यहाँ पे वही लिए है। जो सूखी लाल मिर्ची की क्वांटिटी है वो है कुछ 8 से 9। बस यहाँ पे जो है हम इसके ऊपर डाल देंगे गरम गरम ऑयल। तो जब आप ऑयल डाल रहे हैं तो आप जो है प्याले का ध्यान रखिए कि आपका जो प्याला है वो माइक्रोवेव सेफ़ हो। तो बस यहाँ पे हमने ये सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिए है। अच्छा, कभी आपको और स्पाइसी चाहिए तो ये पॉइंट पे जो है आप रेड चिली पाउडर भी डाल सकते हैं और उसके बाद इसके ऊपर आप गरम ऑयल डालिए। बस यहाँ पे जो है हमारा इंस्टेंट सा Egg fried rice का जो मसाला है वो रेडी हो जाता है। तो चलिए अब हम आपको आगे की रेसिपी बताते हैं। बस यहाँ पे हमने एक पैन ले लिए है जिसमें हम डालेंगे ऑयल। अगेन आप आपके हिसाब से डाल सकते हैं और ये पॉइंट पे जो है आप ऑयल कम डालना ही प्रेफर करिए, क्योंकि जब हमने इंस्टेंट मसाला बनाया हमारी Egg fried rice का तो उसमें भी जो है ऑयल अच्छा खासा चला गया है। तो बस यहाँ पे भी आप ऑयल जो है वो देख के डालिए। यहाँ पे जो है हमने कुछ 5 to 6 table spoon oil डाले हैं जिसमें जो है हम फ्राई कर लेंगे 2 एग को। ऑयल को ज़्यादा गर्म मत होने दीजिएगा, नहीं तो जो आपके एग है वो जल जाएंगे और जब आप राइस बनाएंगे तो उसमें उसका टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। तो बस जब आपको ऐसा लगे कि हाँ थोड़ा सा हीट हो गया है ऑयल, तो वो पॉइंट पे जो है आप यहाँ पे 2 एग डाल दीजिए और इसे जो है आप अच्छे से मैश कर लीजिए। और यहाँ पे जो है हमारा एग बहुत ही अच्छे से फ्राई हो जाता है। ये पॉइंट पे जो है हम इसमें थोड़ा सा सॉल्ट डालेंगे एग के हिसाब से, नहीं तो जब हम इसमें राइस वगैरह डाल देंगे तो जो हमारे एग है वो अच्छे टेस्ट नहीं करेंगे। तो ये पॉइंट पे आप सॉल्ट डालना नहीं भूलिएगा। सॉल्ट डालने के बाद यहाँ पे हम इसमें डाल देंगे राइस। तो राइस को जो है हमने बॉईल करके रखे थे। अगेन कभी आपको पता करना है कि फ्राइड राइस की राइस को कैसे बनाया जाता है तो ऊपर जो है हम आपको जो लिंक है वहाँ पे शेयर कर देंगे। हमने जो है पूरी फ्राइड राइस बनाए हैं तो वहाँ पे आपको मिल जाएगी रेसिपी के राइस को जो है कैसे बॉईल किया जाता है कि आपके जो राइस है वो एकदम खुले खुले बने। बस ये सारी चीज़ों को आपको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है, एक स्टर दे देना है। उसके बाद हमने जो इंस्टेंट मसाला बना के रखे थे Egg fried rice का, तो बस अब हम इसमें वही डाल देंगे। लेकिन सबसे पहले जो है आप राइस और एग को अच्छे से मिक्स कर लीजिए, नहीं तो क्या होगा जो एग है वो नीचे ही रहेगा और वो जल जाएगा बेस पे। तो बस पहले आप मिक्स कर लीजिए। उसके बाद जो हमारा इंस्टेंट मसाला हमने बनाए थे Egg fried rice के लिए, तो बस अब हम इसमें वही डाल देंगे। और इसके बाद जो है हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा सोया सॉस। सोया सॉस डालने के बाद आप ये सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से एक मिक्स दे दीजिए, अच्छे से स्टर कर लीजिए। उसके बाद आप टेस्ट करिए, अगर आपको ऐसा लगता है कि इसमें सॉल्ट वगैरह कम है तो ये पॉइंट पे जो है आप सॉल्ट भी डाल सकते हैं और ये पॉइंट पे जो है आप रेड चिली पाउडर भी डाल सकते हैं कि आपका जो फ्राइड राइस का फ्लेवर है वो बहुत ही अच्छे से बैलेंस हो जाए, क्योंकि फिर जब आप बाद में डालेंगे तो आपकी जो मिर्ची है वो कच्ची लगेंगी। तो बस ये पॉइंट पे जो है कभी आपको कम स्पाइसी लगता है तो ये पॉइंट पे आप डाल सकते हैं रेड चिली पाउडर भी और सॉल्ट भी। ये सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एक स्टर दे देंगे। तो यहाँ पे जो है हमारी इंस्टेंट Egg fried rice जो है वो रेडी हो जाती है। तो बस अब हम आपको उसका एक लुक बताते हैं। उसके बाद जो है हम इसे डेकोरेट करेंगे हाफ फ्राई एग से। तो बस अब हम आपको वही बताते हैं। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, हमको ऐसा लगा कि इसमें सॉल्ट कम है तो हमने हाफ टेबल स्पून और सॉल्ट डाले हैं और हम ये सारी चीज़ों को अच्छे से स्टर कर लेंगे। यहाँ पे जो है हमारी Egg fried rice ready हो जाती है। तो बस अब हम आपको उसका ही एक लुक बताते हैं और फिर चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे की रेसिपी की तरफ। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारी फ्राइड राइस है वो बहुत ही ज़्यादा यमी लग रही है और ये सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी थी। आप एक बार बना कर ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी थी। अच्छा, ये पॉइंट पे जो है आप प्याज की पत्ती वगैरह भी डाल सकते हैं और इसे कोतमीर वगैरह से भी गार्निश कर सकते हैं, या फिर जब हम इंस्टेंट मसाला बना रहे हैं तो वो पॉइंट पे भी आप प्याज की पत्ती और जो प्याज की पत्ती पे जो वाइट वाली प्याज आती है वो भी आप यूज़ करके उसके ऊपर भी सारा तड़का डाल सकते हैं। तो वो पॉइंट पर भी जो है बहुत अच्छा लगता है और आप ऐसे भी बना सकते हैं। बस यहाँ पे जो है हम एक हाफ फ्राई एग जो है उसे बना लेंगे और यहाँ पे जो है सबसे पहले हम आपको सिर्फ फ्राइड राइस का लुक बताएंगे और फिर अब हम उसे डेकोरेट करेंगे। जो हमने एग को फ्राई करे थे उसके ऊपर हम कुछ गार्निश करेंगे ऑयल वगैरह से और कोतमीर से। तो बस अब हम आपको वही बताते हैं।
बस ये फ्राइड राइस पे जो है हम रख देंगे एग जो हमने फ्राई करके रखे थे। अच्छा, जब आप एग फ्राई कर रहे हैं तो आप ना ज़्यादा गर्म ऑयल में एग नहीं डालिएगा, नहीं तो आपका एग पूरा नीचे चिपक जाएगा। आप पैन में जो है पानी सुखा लीजिए पैन का, फिर ऑयल डालिए और फ़ौरन ऑयल डालने के बाद आप उसमें एग डाल दीजिए, तो आपका जो एग है वो नीचे से जलेगा भी नहीं और बहुत ही अच्छे से सर्कल शेप में जो है आपका एग अच्छे से फ्राई हो जाएगा। बस हमने एग डालने के बाद जो है इसके ऊपर थोड़ा सा नमक जो है स्प्रिंकल किए हैं। इसके बाद जो है हम इसमें ऑयल डालेंगे, तो ये जो ऑयल है वही तवे पे सेम जिसमें हमने एग को फ्राई करे हैं, तो उसमें हमने थोड़ा सा ऑयल रहने दिए हैं। उसमें हमने half tablespoon red chilli powder डाले हैं, थोड़ा सा लहसुन डाले हैं चॉप किया हुआ, और बस हम वही ऑयल से इसे अच्छे से डेकोरेट करेंगे। और सबसे एंड में जो है हम इसे गार्निश करेंगे कोतमीर के साथ। और यहाँ पे जो है हमारी यामी सी instant egg fried rice और Egg rice जो है वो बन के रेडी हो जाती है। तो बस आपको ये राइस में बस एक ही बात याद रखना है कि जब आप एग को फ्राई कर रहे हैं तो आप ऑयल को गर्म होने नहीं दीजिए, आप उसमें ही अच्छे से एग डाल दीजिए, जिसकी वजह से जो आपका एग है वो बहुत ही अच्छे से सर्कल शेप में जो है बन के रेडी हो जाएगा। और हमेशा जब आप एग फ्राई कर रहे हैं, हाफ फ्राई कर रहे हैं, तो आप जो है ठंडा एग लीजिएगा, जिसकी वजह से जो उसका योक होता है वो एकदम स्टिफ होता है। कभी आप रूम टेम्परेचर वाला एग लेंगे तो उससे क्या होगा कि योक जो होगा वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होगा और जब आप उसे तवे पे डालेंगे तो वो एकदम बिखर जाएगा। तो बस यही थी आज की एक छोटी सी रेसिपी, छोटी सी वीडियो। अगर आपको हमारी रेसिपी और वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ सपोर्ट करें, शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और एक बार जो है हमारी तरीके की Egg rice बनाकर ज़रूर ट्राई करें। हमें कमेंट सेक्शन में भी बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी थी। दुआओं में याद रखिएगा। Hope you like the video. जज़ाकल्लाह।